अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Asifa. Welcome back to Asifa Kouser's Cooking. आज मैं लेकर आई हूँ तले हुए aloo gosht ka khurma एक नए तरीके से। अगर आप ये आलू कुरमा मेरे तरीके से बनाएंगे तो आपको इसको बार-बार बनाना पड़ेगा, क्योंकि लोगों को इतना पसंद आने वाला है और, अ, लोग आपसे फरमाइश करने लगेंगे। तो देखते हैं इसे बनाने के लिए हमने किन-किन चीज़ों का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर मैंने एक कुकर लिया है, उसमें 1 कप मैं तेल डाल रही हूँ। तेल जैसे ही गर्म होता है तो 2 प्याज को लंबा लंबा पतला काट लिया था, उसे अब हम इसमें डाल देंगे। प्याज को डालने के बाद थोड़ा सा हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक यहाँ फ्राई करना है। तो इसके लिए हम थोड़ा सा इसमें नमक शामिल करेंगे ताकि प्याज हमारी इवनली अच्छे से फ्राई हो जाए और जल्दी भी फ्राई हो जाए। तो प्याज को बीच में एक बार हमें अच्छे से चलाना है ताकि ये अच्छे से इस पर कलर आ जाए। तो देख सकते हैं प्याज पर बहुत ही प्यारा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, प्याज को एक प्लेट में निकाल लेंगे और प्याज को हम थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो प्याज को अब मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। तो देख सकते हैं प्याज बहुत ही खूबसूरत कलर आया है। इसी तेल में मैं यहाँ पर 6 से 7 आलू लिए थे, जिसे मैंने लंबा लंबा काट लिया है। इसे भी हम तेल में फ्राई कर लेंगे। आलू को हमें गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। अब हम आलू को भी अच्छे से फ्राई करके एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। आलू जब फ्राई हो जाएंगे तो उसी तेल में थोड़े से हम खड़े मसाले डालेंगे। लौंग, इलायची, दालचीनी और थोड़ी सी काली मिर्च डाली है और 1 टेबलस्पून मैं जिंजर गार्लिक का पेस्ट इसमें डाल रही हूँ। थोड़ा सा इसे हम अच्छे से चला लेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। फिर उसके बाद इसमें मैंने डाल दिया है 750 ग्राम गोश्त। अब इसमें हम डालेंगे नमक अपने टेस्ट के हिसाब से। तो 2 टीस्पून मैं यहाँ पर नमक डाल रही हूँ। नमक डालने के बाद गोश्त को हमें हाई फ्लेम पर 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भूनना है। फिर उसमें शामिल कर रही हूँ आधा टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 2 टीस्पून रेड चिल्ली पाउडर, नमक और चिल्ली पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे। फिर इस पे मैं शामिल कर रही हूँ 4 टमाटर मीडियम साइज़ के, उसे मैंने पीस लिया था। अब एक बार इसे फिर से हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब जो प्याज हमने तल कर रखी थी, प्याज का मैंने पेस्ट बना लिया है इसमें दही डालकर। तो पेस्ट को अब हम पीस लिया है, तो इसे अब हम इसमें शामिल करेंगे। तो इससे इसका जायका बहुत ही अच्छा आता है। तो प्याज के पेस्ट को भी इसमें मैंने शामिल कर लिया है। तो मसाला हमारा अच्छे से भून रहा है। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मसाला भून रहा है। अब हम क्या करेंगे, गोश्त को गलाने के लिए इसमें हम पानी डालेंगे। यहाँ पर मैं गर्म पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। पानी डालने के बाद एक बार इसे फिर से हम अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक्कन लगाकर गोश्त को गलने तक हमें इसे सीटियाँ लेनी है। तो अच्छे से गोश्त को गलाना बहुत ज़रूरी है। तो अब मैंने लिड लगा लिया है। अब ढक्कन खोल कर देखते हैं, गोश्त पर बहुत ही अच्छी तरी भी आ गई है और गोश्त हमारा बहुत ही अच्छे से गल भी गया है और बहुत ही मज़ेदार अभी से लगने लगा है, लेकिन इसमें और हमें कुछ चीज़ें शामिल करनी हैं। अब एक बड़ा सा पतीला मैंने लिया है और जो गोश्त हमने गला कर रखा था उसे इस पतीले में मैं डाल रही हूँ ताकि ये कोरमा अच्छे से बड़े से पतीले में बने। यहाँ पर मैं खोपरा लिया था, कच्चा नारियल, उसमें थोड़ी सी मैंने कोथिमीर यानी कोरिएंडर लीव्स मिलाकर पीस लिया था, तो उसको भी इसमें अब मैंने शामिल कर लिया है। तो इसे डालने के बाद एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और जितना पतला या गाढ़ा चाहिए उस हिसाब से हम इसमें पानी डालते जाएंगे। उसके बाद जो तले हुए आलू थे उसे मैंने इसमें शामिल कर लिया है। नमक को थोड़ा सा चख कर देखा था, नमक कम लग रहा था, नमक डाल दिया है। फिर मैंने ढक कर उसे 10 मिनट पकाया। फिर उसके बाद इसमें मैंने गरम मसाला डाल दिया है और ऊपर से मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल दी है। तो अब ये अच्छे से पक गया है। अब हम इसे एक बार मिक्स करेंगे और इसे हम 2 से 3 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएंगे। फिर गैस की फ्लेम बंद करेंगे। गैस की फ्लेम बंद करने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें बहुत ही खुशबू आ रही है, बहुत ही जायकेदार, बहुत ही मज़ेदार तले हुए aloo gosht ka khurma बनकर तैयार है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये बहुत ही आसान है बनाना और खाने में बहुत ही लाजवाब होता है। इसे आप रोटी, चावल किसी के भी साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही यूनिक तरीके से हमने बनाया है इसे। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो आप भी इसे अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दी गई बेल को प्रेस करिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।